हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हो dry fruits and nuts tasty तो होते ही हैं, ये हमारी हेल्थ के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। इन्हें अपनी डेली डाइट में ऐड करने से हम हेल्दी रह सकते हैं। आज हम बात करते हैं Walnuts यानी कि अखरोट की। अखरोट जो गुणों का खजाना है, इसको पावर हाउस ऑफ एनर्जी भी कहते हैं। अखरोट क्या होता है? अखरोट एक नट है जो कि एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर है। नट्स में इसको बेस्ट माना जाता है। एक अखरोट के फल में एक ही सीड होता है जो कि बहुत ही टेस्टी और कुरकुरा होता है। इसका प्रयोग केक, कुकीज़ और एनर्जी बार्स बनाने में किया जाता है। इसमें बहुत से पोषक तत्व मौजूद होते हैं जो शरीर के लिए असेंशियल होते हैं। अखरोट के बहुत से बेनिफिट्स हैं, जैसे it's good for heart. अखरोट में ओमेगा 3 फैटी एसिड होता है जो आर्टरीज में ब्लड क्लोट को रोकता है। जिन लोगों को हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम होती है उनके लिए भी अखरोट लाभकारी होता है। It's good for brain. अखरोट में पाए जाने वाले फैटी एसिड ओमेगा 3 ब्रेन के फंक्शन में लाभकारी होते हैं और डिप्रेशन को भी कम करते हैं। Good for cancer, that is cancer जैसी डेंजरस प्रॉब्लम को दूर रखने में अखरोट का बहुत रोल है। अखरोट कैंसर से बचाव का काम करता है, बट कैंसर से पीड़ित के लिए अखरोट ट्रीटमेंट का काम नहीं करता, ये सिर्फ बचाव का काम करता है। Walnut is good for bones. हड्डियों को मजबूती प्रदान करने के लिए अखरोट का सेवन किया जाता है। अखरोट में कैल्शियम और फास्फोरस भी पाया जाता है जो बोन्स के लिए अच्छा होता है। ड्यूरिंग प्रेगनेंसी अखरोट का सेवन अगर ड्यूरिंग प्रेगनेंसी किया जाए तो वो क्योंकि इसमें fatty acid, vitamin A, vitamin E और बी कॉम्प्लेक्स होता है जो कि शिशु के मानसिक विकास में हेल्पफुल होता है। अखरोट इम्यूनिटी सिस्टम के लिए बहुत अच्छा होता है। हमारे इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए Walnuts हेल्पफुल होते हैं। अखरोट में प्रोटीन की उचित मात्रा होती है जो कि इम्यून सिस्टम को इम्प्रूव करती है। डायबिटीज़, शुगर जैसी भयानक बीमारियों के लिए भी अखरोट लाभकारी होता है। मिर्गी से बचाव के लिए भी, जैसे अखरोट खाने से मिर्गी की समस्या को भी कम किया जा सकता है। एंटी इन्फ्लामेटरी एंड एंटीऑक्सीडेंट, कुछ बीमारियां जैसे cancer, sugar, high blood pressure, heart disease, Parkinson's disease etcetera अखरोट खाने से बचा जा सकता है। एंटी इन्फ्लामेटरी गुण के कारण किसी प्रकार की सूजन से भी बचा जा सकता है। बालों के लिए भी अखरोट बहुत अच्छे हैं। इसमें कई प्रकार के पोषक तत्व जैसे बायोटीन होता है, तो जो कि बालों के लिए बहुत अच्छा होता है। एंटी एजिंग प्रॉपर्टी, अखरोट में विटामिन ई होता है जो बढ़ती उम्र की तेज प्रभाव को कम करता है, इसलिए इसकी एंटी एजिंग प्रॉपर्टी होती है। पित्त की पथरी, पित्त की पथरी के इलाज में अखरोट का बहुत बड़ा रोल है। बी केयरफुल, अखरोट हेल्प तो करता है पित्त की पथरी से राहत दिलाने के लिए, बट पित्त की पथरी का इलाज नहीं है ये। स्वस्थ पेट में हेल्पफुल होता है अखरोट। अखरोट खाने से पेट में गुड बैक्टीरिया को बढ़ावा मिलता है, जो हमारी इंटेस्टाइन को स्वस्थ बनाए रखने में सहायक होता है। अखरोट में फाइबर भी बहुत होता है, जो कि हमें कब्ज से भी बचाता है। अखरोट में विटामिन B2 जो पाचन तंत्र के लिए लाभदायक होता है, वो भी बहुत मात्रा में होता है। अब हम देखते हैं कि अखरोट कब खाना चाहिए, कितना खाना चाहिए और कैसे खाना चाहिए। कब और कैसे खाएं? रात को सोते समय दूध के साथ 2-3 टुकड़े अखरोट के खाने चाहिए। अखरोट को भूनकर शाम को स्नैक्स के रूप में खाया जा सकता है। अखरोट का पाउडर दूध में मिलाकर पिया जा सकता है। रात को पानी में भिगोकर सुबह खाली पेट भी खाना अच्छा होता है। बटर में अखरोट का पाउडर मिक्स करके ब्रेड पर स्प्रेड करके भी खा सकते हैं। अखरोट को स्टोर कैसे करें? अगर छिलके वाला अखरोट है तो उसे ठंडे स्थान पर एयर टाइट कंटेनर में डालकर रखें। अगर बिना छिलके हैं तो फ्रिज में स्टोर किया जा सकता है और जहाँ उसको काफ़ी देर लंबे समय के लिए रखा जा सकता है।
मुझे भी अखरोट खाना बहुत अच्छा लगता है। जैसे मैं कैसे खाती हूँ, either like this or like this or like this.
जहाँ फ़ायदे हैं वो नुकसान भी हैं अखरोट के। अखरोट खाने से एलर्जी हो सकती है। अखरोट खाने से कईयों की छाती में खिंचाव आने लगता है, तो वो ना खाएं। स्किन रैशेस, अखरोट खाने से स्किन पर रैशेस होने का खतरा भी रहता है। इसके छिलके में कुछ ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो स्किन पर रेड रैशेस पैदा कर सकते हैं। अखरोट में फैट और कैलोरीज अधिक मात्रा में होती हैं, इसलिए सीमित मात्रा में ही अखरोट का सेवन करना चाहिए।
अगर अखरोट का सेवन उचित मात्रा में किया जाए तो ये बहुत ही लाभदायक होता है। इसलिए अगर आप अखरोट नहीं खाते तो अपनी डाइट में इसका सेवन ज़रूर स्टार्ट करें। और अगर आपको मेरा ये टॉपिक अच्छा लगा तो आप लाइक एंड कमेंट ज़रूर करें, और अगर मेरा चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो भी करें। Thank you.